Hi friends, welcome to our channel English with Nasar. Friends, आज मैं class 12 का History के question pattern and marks distribution के ऊपर बात करने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you. तो फ्रेंड्स, आज जो मैं आपका question Pattern बताने जा रहा हूँ History का, ये सिर्फ वेस्ट बंगाल के लिए ही है। तो फ्रेंड्स, आपका class 12 में टोटल मार्क्स होगा 100 नंबर का, उनमें से रिटर्न आपका होगा 80 नंबर और उसके बाद प्रोजेक्ट होगा 20 नंबर। तो फ्रेंड्स, ये जो आपका 20 नंबर है प्रोजेक्ट का, वो आपको स्कूल से दिया जाएगा। जो आपको स्कूल के मास्टर जो होता है वो क्लास टीचर आपको कोई टॉपिक देंगे, उसके ऊपर आपको बात बनाना है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग से जो बात करने जा रहा हूँ या जिसे Pattern को आपको समझाने जा रहा हूँ वो है रिटर्न। आइए फ्रेंड्स, वो रिटर्न में आपका 80 नंबर कैसे कहाँ से आएगा देख लेते हैं वो भी। class 12 का History का जो question Pattern है उनमें से आप समझ लीजिएगा चैप्टर्स, class 12 के History चैप्टर्स टोटल 8 हैं, यानी class 12 में ओनली 8 चैप्टर्स हैं। तो उनमें से जो पहला चैप्टर है वो है रिमेंबरिंग द पास्ट। तो फ्रेंड्स, ये जो आपका रिमेंबरिंग द पास्ट पहला चैप्टर है, इनमें से आपका एमसीक्यू आएगा 1 नंबर का 2, उसके बाद एसएक्यू इसमें आ भी सकता है नहीं भी, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन 8 नंबर का 1 बनेगा। उसके बाद फ्रेंड्स, दूसरा जो आपका चैप्टर है वो है situating colonialism and imperialism in the nineteen and twentieth century. तो फ्रेंड्स, दूसरा जो आपका चैप्टर है उनमें से आपका एमसीक्यू बनेगा 1 नंबर का 2 और एसईक्यू बनेगा एक, एक नंबर करके 3, उसके बाद एलयूक्यू बन भी सकता है। उसके बाद आपका जो है third chapter the nature of the colonial dominance formal and informal empire. तो फ्रेंड्स, इनमें से भी आपका एमसीक्यू बनेगा। यहाँ से आपका एमसीक्यू बनेगा 1 नंबर का 3, उसके बाद एक एसी और उसके बाद एसईक्यू बनेगा 1 नंबर का 2 और लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है। उसके बाद आपका जो फ्रेंड फोर्थ चैप्टर है वो है रिएक्शन टू इंपीरियलिस्टिक्स हेजेमोनी। इनमें से फ्रेंड्स आपका एमसीक्यू बनेगा 1 नंबर का 3, उसके बाद एसईक्यू बनेगा 1 नंबर का 3 और लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। तो फ्रेंड्स, ऊपर का जो आपका 4 चैप्टर्स हैं, इन 4 चैप्टर में आपका लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा 4 ठो। अब जो उसका फिफ्थ है चैप्टर वो है governing the colonial state in India.
फ्रेंड, फिफ्थ चैप्टर जो है governing the colonial state in India, इनमें आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा टोटल तीन, यानी एक नंबर का तीन पूछा जाएगा। उसके बाद एसएक्यू पूछा जाएगा आपको एक नंबर का दो, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन जो है आपका आठ नंबर का एक पूछा जा सकता है। उसके बाद जो फ्रेंड जो आपका सिक्स्थ चैप्टर आ रहा है वो है the second world war and the colonies. Six chapter है आपका the second world war and the colonies. तो फ्रेंड्स, इनमें आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा एक नंबर का तीन, उसके बाद एसएक्यू पूछा जाएगा एक नंबर का दो, उसके बाद जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन है आठ नंबर का एक। उनमें से आपका जो सेवन चैप्टर है वो है the era of cold war. Friends, seven chapter में आपका एमसीक्यू बनेगा, सबसे ज़्यादा एमसीक्यू बनने वाला है सेवन और एट। तो सेवन नंबर में बनेगा एक नंबर का चार, उसके बाद एसएक्यू बनेगा एक नंबर का दो, उसके बाद आपका लॉन्ग क्वेश्चन जो बनेगा आठ नंबर का एक। फ्रेंड्स, और सबसे लास्ट वाला जो आपका है आठ चैप्टर, चैप्टर नंबर आठ, उनमें से जो है वो है डिकोलोनाइजेशन। डिकोलोनाइजेशन इनमें आपका आएगा एमसीक्यू एक नंबर का चार, एक नंबर का चार आएगा। उसके बाद एसएक्यू आएगा एक न, सॉरी डिकोलोनाइजेशन में आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा एक नंबर का चार, उसके बाद एसएक्यू पूछा जाएगा एक नंबर का दो, और लॉन्ग क्वेश्चन आपका आठ नंबर का एक पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये जो आपका पाँच से इधर वाला पाँच से आठ वाला चैप्टर हुआ, इनमें से आपका ग्रुप बी करके पूछा जाएगा, यानी लॉन्ग क्वेश्चन आपका ग्रुप ए और ग्रुप बी करके पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए देख लेते हैं कि टोटल कितना एमसीक्यू आएगा, कितना एससीक्यू और कितना लॉन्ग क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, class 12 में आपका 24 आएगा एमसीक्यू, जिसमें आपको नो अल्टरनेटिव्स होगा। उसके बाद the total number of SCQ आपका जो होगा वो होगा सोलह, ये चौबीस में से आपको सोलह ठो ही देना है, इनमें से आपको ऑप्शन होगा। उनमें से जो लास्ट है total number of L A Q वो चालीस नंबर का होगा, जिनमें से आपको आठ दिया, ए, आठ देना, आठ तो आपको ऑप्शन में रहेगा, लेकिन उन आठ में से आपको सिर्फ पाँच को ही आंसर करना है, जिसका नंबर होगा आपका पाँच, पा, ये आठ आठ करके, तो पाँच करके आठ लेंगे तो मेरा चालीस नंबर वहाँ से आ रहा है। तो टोटल होगा चौबीस एम सी क्यू, सोलह आता है मेरा एस ए क्यू और चालीस एल ए क्यू यानी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। उनमें से आपका टोटल हो गया अस्सी नंबर। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही आपका marks distribution आएगा class 12 के History में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको क्लास टेन, एलेवन, ट्वेल्व का marks distribution history, geography, English या कोई सब्जेक्ट का जानना हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को विजिट कर लिए। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर कर दीजिए। Thank you.